Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
समण संघ के दस सुनहरे नियम, ऐसे नियम जो बहुत प्राचीन, सबसे पुराने, सबसे पुराण जो हमारा संघ, जिसको आज हम समण संघ कहते हैं, समणों का संघ, उस समय के जो नियम थे वही नियम सुनहरे अक्षरों में आपके सामने यहाँ लिखे हुए हैं। और वैसे के वैसे ही थोड़े बहुत भाषा बदली है। पहले पाली में बोला करते थे, फिर उनको धम्म लिपि में लिखा करते थे, और अब हम इसको देवनागरी लिपि में लिखते हैं। देवनागरी मतलब देव माने जो देने वाले ऐसे लोग, यानी हम लोग, और नागरी का मतलब होता है नाग लोग, यानी हम जो नाग लोग हैं, जो देने वाले हैं, देवता हैं, देव हैं, उन्होंने जो शब्द बनाए उसको देवनागरिक लिपि बोलते हैं। यानी ये जो आप हिंदी में, जो संस्कृत में और जो पाली में इस समय जो शब्द देखते हैं, अक्षर देखते हैं, अक्षर देखते हैं, वो हमारे नाग लोगों ने बनाए, जो देव थे, देवता थे, बहुत अच्छा देने वाले थे, इसलिए इसको देवनागरी लिपि बोलते हैं। उसमें जो ये लिखे हुए आपके सामने जो ये समण संघ के गोल्डन रूल हैं, उसमें पहला नियम है हमारा केवल समण। ये जो केवल समण है पहला, क्योंकि इसको वीडियो में हम सब सारी वीडियो में बना चुके हैं, आज इन सब जितने भी रूल्स हैं उनको लेंगे और लास्ट में दसवां रूल बताएंगे। तो केवल समण का मतलब है कि जो समण है भारत में पैदा हुए हैं या जो बाहर रहते हैं, वो समण लोग ही इस संघ के मेंबर पैदाइशी हैं, उन्हीं का हक है, उन्हीं का राइट है। समण के अलावा अगर कोई वमण होगा तो उसका यहाँ कोई मेंबरशिप या कोई राइट नहीं बनता, चाहे वो कुछ भी कहे, चाहे वो अपने को कहीं से समण का सर्टिफिकेट भी लेके आ जाए तब भी नहीं। इसका कारण एक अच्छी तरह से जान लें और अच्छी तरह से समझ लें कि बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं और बुद्ध ने जो भिक्षु संघ बनाया, भिक्षुणी संघ बनाया, उपासक संघ बनाया, उपासिका संघ बनाया और जो धम्म सिखाया वो यूनिवर्सल है। यूनिवर्सल का मतलब है कि वो मनुष्य के लिए है, पूरी दुनिया के मनुष्य के लिए है, उसकी कोई लिमिट नहीं है, यानी कि वो अनलिमिटेड है। दुनिया के सभी जीवों पे, सभी पेड़ पौधों पे, दुनिया के हर चीज पे वो लागू होता है जो उन्होंने धम्म सिखाया और धम्म बताया। पर जो यहाँ समण संघ है उसकी लिमिट है, क्योंकि समण संघ यूनिवर्सल नहीं है, ये सार्वजनिक नहीं है, ये केवल, ये केवल समणों का है, इसलिए समण इसकी लिमिट है, समण के अलावा कोई और इसमें नहीं आ सकता। ये पहला नियम है। और ये इसलिए है क्योंकि समणों का वेलफेयर और समणों का बच्चों का उत्थान और समणों को बचाना और समणों के स्थिति से लड़ना और समणों को आगे बढ़ाना, यही इसका काम है। इसलिए इसमें सिर्फ समण आ सकते हैं।
कोई आदमी कह सकता है कि ये बुद्ध के धम्म से या बुद्ध के यूनिवर्सल विचार से छोटा है, तो बिल्कुल ये छोटा है, क्योंकि इसकी एक बाउंड्री है जिसके अंदर वमन नहीं आ सकता, सिर्फ समण रहेगा। बुद्ध का जो धम्म है उसमें दुनिया के हर तरह के लोग आ सकते हैं, इसलिए दोनों में अंतर है, इसको ध्यान रखें। दूसरा इसका जो नियम है, चंदा कभी नहीं। ये चंदा कभी नहीं जो ये लाइन है और जो ये इसका गोल्डन रूल नंबर दो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो हमारा समाज, जो हमारा संघ और जो हमारे लोग हैं, उन्होंने कभी भी पूंजी को, पैसे को, रजत को हाथ नहीं लगाया। और यहाँ तक कि जो भिक्खु संघ था, जो भिक्खुणी संघ था, जो संघ के नियम बुद्ध ने बनाए, हालांकि वो भिक्खुओं के भिक्खुणियों के नियम है, हमारे नहीं है, पर उन्होंने भी वहां उनको रजत यानी कि जो चांदी है या सोना है या जो धातु कीमती है या जो चीज ऐसी है जो पैसे में काउंट हो सकती है, उसको हाथ लगाने से मना किया, उसको वो ग्रहण नहीं करते थे। सिर्फ पका पकाया खाना लेते थे, कच्चा खाना भी नहीं लेते थे, यानी कि किसी से दाल चावल या इस तरह की चीज भी नहीं लेते थे, वो पका पकाया खाना लिया करते थे, कभी पकाते नहीं थे। तो यहाँ जो चंदा नहीं है, क्योंकि अगर आप चंदा लेना शुरू कर दोगे, अगर समण संघ में चंदे की रसीदें छपनी शुरू हो जाएंगी या समण संघ में पैसा इकट्ठा करना शुरू हो जाएगा, तो कोई भी पैसे वाला आदमी पूरे समण संघ को एक झटके में खरीद लेगा। वो कहेगा जी कि मैं तो दो करोड़ रुपया चंदा देना चाहता हूं, अब जिसका दो करोड़ रुपया आएगा वो जैसे कहेगा उसका फिर आपको टेढ़ा मेढ़ा करके सारा मानना पड़ेगा, उसकी बात माननी पड़ेगी। और यही संगठनों में होता आ रहा है कि संगठनों में जो लोग चंदा देते हैं, ज्यादा मोटा पैसा देते हैं, वो बिना बात के मुख्य वक्ता बन जाते हैं, बिना बात के मुख्य अतिथि बन जाते हैं, बिना बात के वो मंच का संचालक बन जाते हैं और बिना बात के वो उसके पूरे मालिक बन जाते हैं और अपनी मर्जी वहां चलाते हैं। कई बार तो वो आयोजकों को कुत्ते की तरह ट्रीट भी करते हैं, क्योंकि उन्होंने पैसा दिया है तो वो उनको पट्टा बांध के रखते हैं। इसलिए जो संघ पुराना जो चलता था हमारा, बुद्ध से पहले जो समणों का संघ था, उसमें कभी भी कोई पैसा नहीं लिया गया, ना ही पैसे का लेन देन हुआ। सब अपना खाना लेके आते थे, अपने वाहन से आते थे और फ्री की जगह बैठते थे और अपनी मीटिंग करते थे, अपने संघ की बातें करते थे और चले जाते थे। तो जो पूरा जो यूरोप है और जो पूरा पश्चिम के जो देश हैं, उन देशों के अंदर समाजवाद सिर्फ किताबों में और सब्जेक्ट में है। वो दरअसल पूंजीवाद उनके यहाँ चलता है और उनका बच्चा बच्चा पूंजी में लिप्त है और वो सारे के सारे कॉर्पोरेट घराने हैं, सारे के सारे ही वो पैसे में चलते हैं और पैसे में डील करते हैं। और ये पैसे की लेन देन की बीमारी उन्होंने जो ये पूंजीवाद है, ये हमारे यहाँ जो समाजवाद था, जो संघवाद था, उसमें भी डाल दी। और आज भारत में हमारी हालत ये है कि हम उस आदमी को बड़ा मानते हैं जिस आदमी के पास में पैसा ज्यादा है, और उस आदमी को छोटा मानते हैं जो आदमी करेक्टर का बहुत मजबूत है, जो panchseela मानता है, जो मॉरल ड्यूटी मानता है, जो आदमी को आदमी समझता है, जो प्यार और करुणा, भाईचारा, मित्रता जानता है, उसको हम छोटा मानते हैं। ये देन हमारी नहीं है, ये देन पश्चिम की है, ये पैसे की देन है।
इसलिए समण संघ में कभी भी पैसे का खेला नहीं हो सकता, यानी कि पैसा नहीं खेल सकता। पैसा वाला कोई अगर आदमी आता है तो बहुत अच्छी बात है, पर उससे उतना ही समण संघ पैसा लेता है जितना सबका खर्चा आता है, अगर कहीं खर्चे की मीटिंग होती है तो। जैसे तीन सौ दस रुपए का खुद का खर्चा लिया, जो ये मीटिंग हुई और उस मीटिंग के अंदर, और वहाँ जो खर्चा हुआ वो तीन सौ दस रुपए लिया गया, तो बहुत लोगों ने ज़्यादा पैसा देने की पेशकश की, मगर उनसे नहीं लिया गया। और ये कभी लेन, ये इसको कभी लेना भी नहीं। जो इसका तीसरा नियम है वो है जाति का अभ्यास, यानी कि जाति का अभ्यास कभी नहीं। पहले भी जाति नहीं थी, जाति बनाई गई है, बहुत लेटेस्ट पैदाइश है। जब हमारा संघ टूटा और जो उसके टुकड़े हुए तो उसके नाम जाति पर रखे गए। <coughs> जाति हमारा कहीं कोई दूर दूर तक भी इसका कोई संबंध नहीं है, इससे कोई लेना देना हमारा है नहीं। इसलिए जाति का अभ्यास ना पहले था, ना जाति हमने बनाई, ना जाति को हम जानते हैं, और ना जाति कहीं होती है, और ना जाति का कोई ज़िक्र है। इसलिए जाति का अभ्यास यहाँ कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर जाति का अभ्यास करोगे तो संघ का अभ्यास नहीं कर सकते, और जो संघ का अभ्यास करेंगे वो जाति का नहीं कर सकते। इसलिए जो जाति को मानेगा, जाति की बात करेगा, वो जीवन में कभी संघ ही नहीं बन सकता। तो जब संघ ही नहीं बनेगा तो समण संघ में क्या करेगा? जाके बनाए कहीं अपना जाति का संगठन और लगाए अपना जाति के दाव पेच। जाति जहर होती है, जो भी जाति को रखेगा और जो भी जाति का इस्तेमाल करेगा और जो भी जाति की बात करेगा, वो अपने बच्चों को अपने हाथ से जहर देगा। ये जहर है और इसका रिज़ल्ट हमेशा मौत है। मौत के अलावा कोई इसका परिणाम आता नहीं हमारे लोगों के लिए। और जिन लोगों के लिए ये अमृत है, जिन जो लोग इसका मज़ा लेते हैं, वो जाति का अभ्यास कभी छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि उनको बिना कमाए खूब पैसा, खूब उनकी रोजी रोटी मिलती है, उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं सिर्फ़ जाति के अभ्यास के कारण। तो हमारे लिए जहर है, हमें नहीं करना। और संघ में तो ये बिल्कुल निषेध है, कोई इसका ज़िक्र बात नहीं कर सकता। ये रूल नंबर तीन है। गोल्डन रूल नंबर जो चार है वो है केवल संघवाद। केवल संघवाद का मतलब यह है कि संघ के अलावा, संघ की बात के अलावा, संघ के नियम के अलावा और संघ के ज़िक्र के अलावा यहाँ कोई और वाद नहीं चलता। जैसे मनुवाद नहीं चलता, जैसे व्यक्तिवाद नहीं चलता, जैसे नेतावाद नहीं चलता, जैसे <coughs> एकलवाद नहीं चलता, जैसे राजावाद नहीं चलता, जैसे रानीवाद नहीं चलता, जैसे राजकुमारवाद नहीं चलता, जैसे तानाशाहीवाद नहीं चलती, जैसे पैसावाद नहीं चलता, जैसे जातिवाद, और कोई वाद यहाँ नहीं चलता, केवल संघवाद। और संघवाद की खासियत यह है कि जो भी निर्णय होंगे और जो भी काम होगा वो संघ मिलकर करेगा। संघ किसी व्यक्ति को अगर कोई पावर देता है तो संघ उससे ले भी सकता है, और वो कोई काम अगर देगा तो संघ को बताएगा, संघ ही उसका मालिक होता है। और हर एक रिपोर्टिंग, हर एक बात संघ को बतानी होती है, हाउस के अंदर रिपोर्ट करनी होती है। संघ जो निर्णय लेता है वही सबको मान्य होता है। इसलिए यहाँ केवल संघवाद चलता है। यहाँ मनुस्मृतिवाद, व्यक्तिवाद, एकलवाद, राजावाद, नेतावाद यहाँ कुछ नहीं चलता। ना यहाँ प्रेसिडेंटवाद चलता है, ना यहाँ जनरल सेक्रेटरीवाद चलता है, ना यहाँ कोई प्रधानवाद चलता है और ना यहाँ कोई प्रमुखवाद चलता है। यहाँ व्यक्तिवाद बिल्कुल समाप्त है, खत्म है।
पांचवा नियम है पद, प्रतिष्ठा, मंच और माला कभी नहीं। ये चारों चीजें जहर हैं किसी भी संघ के लिए। अगर संघ को तोड़ना हो तो उसमें पद बना दीजिए, संघ को तोड़ना हो तो उसमें किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा स्थापित कर दीजिए, किसी व्यक्ति को स्थापित कर दीजिए। संघ को तोड़ना हो तो उसमें मंच बना दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप मंच बनाएंगे, जो मंच में बैठेंगे वो संघ से अलग हो जाते हैं, वो ऊंचे हो जाते हैं, बड़े लोग हो जाते हैं, उनमें अकड़ आ जाती है। और अगर जिसके गले में आप माला डाल दोगे वो प्रमुख हो जाता है, वो नेता बन जाता है, वो मनुस्मृति का राजा बन जाता है, वो मनुस्मृति की रानी बन जाता है, वो राजकुमार बन जाता है, तो संघ खत्म हो जाता है। इसलिए संघ में कभी भी आपने बुद्ध के गले में भी माला नहीं देखी होगी और किसी भी भिक्खु के गले में माला नहीं देखी होगी। और जो लोग काम करते थे उनके पास कोई पद नहीं और उनकी कोई प्रतिष्ठा नहीं और उनका कहीं जिक्र भी नहीं, उनके नाम भी खत्म है, कोई नहीं जानता वो लोग कौन थे जिन्होंने जो पहले से संघ चलाते आ रहे हैं और आज तक वो प्रतिस्थापित नहीं हुए, आज तक उनकी स्थापना नहीं हुई, आज तक उनकी कोई स्टैचू नहीं बनी और ना ही बनती है। इसलिए संघ में सबको अपना जीवन देना है। यहाँ सबको जो मिलेगा वो सामूहिक रूप से जो संघ में सबको मिलेगा वो मिलेगा, मिलेगा जरूर, क्योंकि संघ फल बहुत देता है। इसलिए सब इंतजार करें और संघ में पूरी ताकत लगाएं, बहुत अच्छे मीठे फल इसके आते हैं और सबको मिलते हैं। इसका छठा नियम है पंजीकरण कभी नहीं। संघों के कभी ना रजिस्ट्रेशन हुए हैं, ना इनका कोई मालिक हुआ है, ना पंजीकरण हुआ है। क्योंकि जब किसी चीज का पंजीकरण होता है तो उसके मालिक का नाम देना होता है। अगर आप किसी संगठन का रजिस्ट्रेशन कराओगे तो पहले मालिक का नाम दोगे तब रजिस्ट्रेशन होता है, पर संघ का तो कोई मालिक होता नहीं। तो जब संघ का कोई मालिक नहीं होता तो संघ का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता, तो संघ का रजिस्ट्रेशन जिंदगी में कभी नहीं हो सकता। ना ही संघ का नाम से कोई अकाउंट खुल सकता है, ना ही कोई प्रॉपर्टी ली जा सकती है, क्योंकि संघ के कभी रजिस्ट्रेशन होते ही नहीं। एक तो 20 करोड़ लोगों का कौन पंजीकरण कराएगा, उनका इतना बड़ा संघ है, वो खुद लोगों का पंजीकरण करेंगे, उनका कोई नहीं कर सकता, ना कभी पहले हुआ है <coughs> और ना ही कभी होगा। इसलिए इसका पंजीकरण का सवाल नहीं उठता, और जब पंजीकरण नहीं होगा तो इसका कोई घोषित मालिक भी नहीं हो सकता और इसका कोई अघोषित मालिक भी नहीं हो सकता, क्योंकि संघ का मालिक संघ ही होता है और कोई नहीं होता। संघ में लोग इकट्ठे रहेंगे, वो सब संघ के मालिक होते हैं। जैसे इकट्ठे होते हैं वैसे संघ ताकत में आ जाता है, और जब अलग-अलग होते हैं तो फिर हर एक संघी अपने अपने घर चला जाता है। इकट्ठे होते ही संघ बन जाता है, और जब इकट्ठे होने की शपथ हो जाती है और इकट्ठे होने का आभास हो जाता है तो संघ परमानेंट बना रहता है। सातवां इसका नियम है कि संघादि से सबसे ऊपर, यानी कि जो संघ के आदेश हैं वो हर एक संघी के लिए सबसे ऊपर हैं। वो उसके औलाद से ऊपर है, उसके बेटे से ऊपर है, उसके परिवार से ऊपर है, उसकी जमीन जायदाद से ऊपर है, उसके खेत खलियान से ऊपर है, उसके जीवन से भी ज्यादा ऊपर है, क्योंकि संघ के आदेश ही सब चीज बचाएंगे। संघ के आदेश ही आपके बच्चों को बचाते हैं, संघ के आदेश ही आपकी प्रॉपर्टी बचाते हैं, संघ के आदेश ही आपको बचाते हैं, संघ के आदेशों में ही सुरक्षा है और संघ के साथ ही सब कुछ है। इसलिए संघ के आदेश और संघ के नियम सब ऊपर ही होते हैं, सबसे ऊपर होते हैं। इसमें कोई सवाल नहीं उठा सकता और ना ही किसी को सवाल उठाने की इसमें इजाजत होती है, क्योंकि संघ तभी तक है जब तक इसके आदेश को मानते हैं। जो आदेश को मानते हैं वो संघी है और जो आदेश को नहीं मानते वो असंघी है।
ये कमाल की बात है और ये एक बहुत अच्छे उदाहरण इसके हैं कि जो संघ ने आदेश दिए, वो आदेश जो सिद्धार्थ गौतम और जो उनके पिता शुद्धोधन थे, उनको भी मानने पड़े। और कैसे खतरनाक आदेश दिए उस समय सिर्फ़ जरा सी बात पे, क्योंकि संघ की एक आदेश नहीं माना था बुद्ध ने तो उनको देश निकाला या उनको मौत की सजा और या उनके परिवार की सारी प्रॉपर्टी जब्त, तीनों में से एक उनको दंड लेना था। ये संघ का आदेश था जिसको टाल नहीं सकते थे और सिद्धार्थ गौतम को भी जो बाद में बुद्ध बने और जिनके पिता शुद्धोधन थे, उनको भी संघ के आदेश मानने पड़े और इसकी कहीं कोई पिटिशन नहीं है, कोई कोई अपील नहीं है। जो संघ ने आदेश दे दिया तो संघ ही अपने आदेश को वापस ले सकता है। इसलिए संघ बहुत सोच समझ के कोई आदेश देता है ताकि वो सारे सारे लोगों का वेलफेयर करे। और इसका आठवां जो नियम है वो है संघ राजनीति में कभी नहीं जाएगा, क्योंकि संघ कभी भी राजा की शक्ति में या राजा के पीछे या राजा के दरबार में खड़ा नहीं होता। संघ के दरबार में राजा खड़ा होता है, संघ के दरबार में राजनीति खड़ी होती है। संघ बहुत बड़ा होता है, राजनीति छोटी होती है। जिन लोगों के पास संघ है वो रोज राजनीति कर सकते हैं, रोज राजा बन सकते हैं, रोज राजा बना सकते हैं, रोज बिगाड़ सकते हैं। उनके पास राजा बनाने का और राजा बिगाड़ने का पूरा संसाधन मौजूद होता है। और आज के समय जबकि बैलेट पेपर से काम होता है या वोट से होता है, इकट्ठे होकर होता है, लोकसभा होती है, लोगों की सभा होती है, तो संघ ही लोग होते हैं। अगर उनमें लोग ज़्यादा होंगे, लोग ज़्यादा होंगे तो वो जो चाहे वो कर सकते हैं। राजनीति इसलिए भी नहीं जाता क्योंकि जो राजनीति है वो संघ की नीति नहीं है। दरअसल हम संघ की नीति में जाते हैं, संघ की नीति के अलावा कोई और नीति हमारे लिए निषेध है, हमारे लिए उसकी आज्ञा नहीं है, पहले से नहीं है। और इसके अलावा जो राजनीति के बारे में बताया वो वीडियो में है, डिटेल में है, ये सारी वीडियो है, आप उसमें देख सकते हैं। और नौवां नियम है कि संघ घातक की वापसी संघ में कभी नहीं। जो संघ घात में आ गया और जिस पर संघ घात संघ ने प्रूव कर दिया और संघ ने घोषित कर दिया कि ये व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह या व्यक्ति का परिवार या व्यक्ति के रिश्तेदार या इतने सारे व्यक्ति या ये खास व्यक्ति उसने संघात किया है, तो संघघात की जो दंड है वो बहुत कठिन दंड है और उस दंड से बचना चाहिए, संघघात से बचना चाहिए। इसलिए संघघात का कभी सोचना भी नहीं चाहिए। संघघात का पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा। और आज जो चर्चा होगी, क्योंकि दसवां नियम पूरा हो रहा है और जो दसवां नियम है वो है उपरोक्त नौ नियम विनय संघ का, ये संघ का आधार है। ये ना कभी बदले जाएँगे, ना खत्म किए जाएँगे, ना कभी अमान्य किए जाएँगे। ये जो दसवां नियम है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये संघ को पूरी तरह से एक दीवार देता है, एक किला बना देता है संघ के चारों तरफ़ कि संघ के नौ नियम में कोई घुस नहीं सकता, कोई बदल नहीं सकता, कोई उसको खत्म नहीं कर सकता, कोई अमान्य नहीं कर सकता। <coughs> तो बहुत कोई ज्ञानी होगा तो कहेगा ये कैसे नियम है।
ये कैसे नियम बना दिया आपने, ये कैसे नियम बना दिए। तो वो संघ को जब ये कहेगा कि ये कैसे नियम बना दिए, तो संघ इसका जवाब होना चाहिए संघ के पास में कि ये नियम आखिर बदले क्यों नहीं जाएंगे, अमान्य क्यों नहीं होंगे, या ये नियम हमेशा से ऐसे के ऐसे क्यों रहेंगे। जब भी दुनिया में कोई भी चीज जोड़ने की शुरुआत होती है, चाहे वो व्यक्ति है, चाहे प्राकृतिक कोई वस्तु है, जब भी जोड़ा जाएगा तो जोड़ने के कुछ फिक्स नियम होते हैं, कुछ आधारभूत नियम होते हैं, कुछ कार्डिनल होते हैं, कुछ ऐसे नियम होते हैं जो स्थायी होते हैं, कुछ ऐसे नियम होते हैं जो बेसिक होते हैं, जिसके आधार पर वो बनता है। ये दुनिया की कोई भी वस्तु, कोई भी चीज जब भी इकट्ठा होगी, उसके इकट्ठा होने के कुछ नियम होते हैं, और जो नियम होते हैं वो सारे के सारे नेचर से लिए जाते हैं, प्राकृतिक लिए जाते हैं। अधिकतर केसों में प्राकृतिक हैं, और हमारे तो सारे ही प्राकृतिक हैं। इस प्रकार जितने भी ये नियम होते हैं प्राकृतिक होते हैं। इन सारे प्राकृतिक नियमों को जो जुड़ने के नियम थे, उनको सबसे पहले बुद्ध ने अपने शब्द दिए, यानी कि अपने शब्द दिए, अपनी आवाज दी और उनको इकट्ठा करके बताया। चल तो ये पहले से भी रहे थे, पर बुद्ध ने भिक्खु संघ और भिक्खुणी संघ और उपासक और उपासिका संघ के लिए कुछ नियम फिक्स कर दिए, और जो नियम फिक्स थे उनके नंबर 227 भिक्खुओं के लिए और 311 भिक्खुणी के लिए बनाए। वो उनके अपने नियम थे, हमारे नियम नहीं थे, पर हमारे नियम और उनके नियम लगभग मैच करते हुए सिमिलर हैं, क्योंकि हमारे जो नियम है वो बुद्ध से पहले चल रहे हैं समण संघ के, और भिक्खु और भिक्खुणियों के बुद्ध के बुद्ध ने बाद में बनाए हैं, पर वहीं से लेके बनाए हैं। जो समण संघ के नियम थे वहीं से लेके बनाए, इसलिए मैच करते हैं। कैसे मैच करते हैं? जैसे इसके अंदर जो बुद्ध ने कहा है कि इसमें वही व्यक्ति आएगा जो धम्म में यकीन रखता होगा, धम्म में विश्वास रखता होगा, वो आएगा। और हमारा जो नियम समणों का है वो ये है कि जो समण में विश्वास रखता हो, अपने लोगों में यकीन रखता हो, अपने परिवार में, अपने समणों में यकीन रखता हो, वो समण संघ में आएगा। बुद्ध ने नियम बनाया कि भिक्खु कोई भी पैसा नहीं लेगा, रजत नहीं लेगा और कोई भी चीज ऐसी नहीं लेगा जो खाने पीने की चीज के अलावा है, और वो भी खाने पीने के टाइम में। और हमारा जो नियम है उस नियम में कभी भी समण संघ की सभा में पैसा नहीं लिया गया, ना ही ये पैसा मिलने के कहीं सबूत है। लोग आते थे, अपने अंगोछे में रोटी बांध के लाते थे, खाते थे और चले जाते थे। भिक्खुओं का कोई स्थायी निवास नहीं होता, कोई स्थायी निवास उनके लिए नहीं होता, उनको घूमना पड़ता है, ये उनके नियम है। <coughs> हमारा नियम यह है कि जहां भी समण मिलेगा वो हमारा अपना स्थायी निवास होता है। पूरी दुनिया में, पूरे भारत में जहां भी समण है वो हमारे घर हैं, वो हमारे मठ हैं, वो हमारे हमारे पूरी पूरे सिस्टम है।
भिक्खु का नियम था कि यहाँ गृहस्थ नहीं होगा, पर हमारे लिए गृहस्थ की कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि हम तो सारे के सारे गृहस्थ हैं। भिक्खु ने नियम बनाया कि पद प्रतिष्ठा और मंच और माला नहीं होती वहां, वो नियम यहाँ भी है। भिक्खुओं के अंदर भी पद पोस्ट मंच माला नहीं होती थी, वो हमारे यहाँ भी नहीं है। भिक्खुओं ने कभी राजा से आश्रय नहीं लिया, कभी राजा आश्रय में नहीं गए, कभी राजा के यहाँ जाके रुके नहीं, कभी उनके दरबार में जाके ठहरे नहीं, कभी उनसे मदद नहीं मांगी इस तरह की कि वो उन्हीं के ऊपर आश्रित हैं। वैसे ही हमारे संघ ने कभी भी किसी राजा के दरबार में खड़े होकर फरियाद नहीं लगाई और ना ही कभी हाथ जोड़े और ना ही कभी भीख मांगता हुआ हमारा संघ दिखाई दिया। इसका बहुत ज्यादा रहा। भिक्खु का जो जीवन है, बुद्ध ने जो नियम बाद में बनाया वो ये था कि नियम का पालन करेगा तो, तो भिक्खु है, भिक्खु में भिक्खु संघ में रहेगा, और नियम का विनय का पालन नहीं करेगा तो भिक्खु संघ में नहीं रहेगा। वही नियम पहला चला रहा था जो हमारा है कि जो संघ के नियम का पालन करेगा वो संघी है, जो नियम का पालन नहीं करेगा तो बुद्ध ने भी दंड बनाए जो बाद में बनाए, और हमारे समण संघ में जो साधारण लोगों का संघ था उसमें दंड पहले से चले आ रहे हैं, जो बुद्ध को भी स्वयं मिला। इसलिए दंड की प्रतिक्रिया वहीं से आई, दोनों सिस्टम में वहीं से आई। ये ऐसे ऐसे सिस्टम हैं जो लगभग लगभग सिमिलर चलते आ रहे हैं, जो बुद्ध ने संघ से लिए हैं, जो बुद्ध ने समणों के संघ से लिए, क्योंकि बुद्ध भी महाश्रमण थे और जितने लोग थे सारे के सारे समण थे, जो बड़े थे वो महाश्रमण बोले जाते हैं, जो छोटे थे वो समण बोलते हैं। तो इसका मतलब सारे नियम वहीं से चलते आ रहे हैं। पर एक बात जो खास है, और वो जो खास बात है वो दुनिया की सबसे अनोखी बात है। वो अनोखी बात इसलिए है क्योंकि आप ये देखो कि नियम जो बनाए जा रहे हैं वो हमारे कल्याण के लिए, हमारे वेलफेयर के लिए है, और पूरी दुनिया में ये नियम बनाए जाते हैं, पूरी दुनिया में चलते हैं, पर पूरी दुनिया में दो तरह से लागू होते हैं। नियम तो वही है जो आदमी के वेलफेयर में, चाहे यहां बने, चाहे यरूशलेम में बने, या मक्का मदीना में बने, चाहे ग्रीक में बने, चाहे ग्रीस में बने, कहीं बने, पर लागू करने के जो तरीके हैं वो दोनों के अलग हैं। जब कोई बच्चे को खाना खिलाना होता है तो माँ ये कहती है, या तो उसको डराती है या उसको लालच देती है। पहले तो उसको समझाती है खा ले खाना, तेरे पेट का अच्छा होगा, तेरे शरीर बढ़ेगा, खा ले, पर वो सुनता नहीं तो उसको डराती है, बाबा आ जाएगा, तुझे ले जाएगा, खाना खा ले, या हवा आ जाएगा या भूत आ जाएगा, कुछ ना कुछ डराती है। और अगर डर से मान जाए तो ठीक है, कुछ माताएं लालच देती हैं, मैं तेरे को खिलौना दिलाऊंगी, मैं तेरे को बाहर लेके जाऊंगी, मैं खाना खिलाने का मकसद है खाना खिलाना। ठीक वैसे ही दो तरह से होते हैं कि एक तो व्यक्ति को समझा बुझाकर, जैसे ये जो नियम है पीछे जो मेरे पीछे लगे हुए दस नियम है, व्यक्ति को समझा बुझाकर अनुभव कराकर उसको लागू करवाया जाए, या कोई डर या कोई लालच दिखा के उसको लागू करवाया जाए। पूरी दुनिया में वेलफेयर नियमों को दो तरह से लागू करवाया जाता है।
तो बुद्ध ने सबसे मुश्किल काम चुना। बुद्ध ने ना तो किसी को डराया और ना किसी को लालच दिया। बुद्ध ने 45 साल तक मेहनत की, अनुभव दिखाया, अनुभव से सिखाया, उसको समझाया और बताया कि ये जो नियम है, जो नियम मैं जीवन जीने के दे रहा हूँ, वो नियम सारे के सारे वेलफेयर के हैं, चाहे वो panchseela है, चाहे वो अटसील है, चाहे वो 311 सील है, चाहे वो 227 सील है, या जो भी नियम उन्होंने Suttpitaka में हमारे जैसे लोगों को भी दिए, पर अनुभव करा के दिए। पर दूसरी तरफ जो लोग हैं वहां इन्होंने ये मेहनत वाला काम नहीं अपनाया, खासतौर से यूरोप में। तो यूरोप में जो नियम मिलते हैं शुरू में, जो कार्डिनल नियम मिलते हैं, जो आधारभूत नियम मिलते हैं मनुष्य के, उसमें दो तरह के नियम मिक्स हैं। एक तो है जो व्यक्ति से संबंधित है, जैसे हमारे नियम है झूठ नहीं बोलना, या व्यभिचार नहीं करना, या शराब नहीं पीनी, या हत्या नहीं करनी है, या जो ये जो व्यसन है ये नहीं करने हैं। ये सारे नियम जो आते हैं panchseela में, अटसील में, ये नियम भी वहां पर हैं। सभी महापुरुषों ने या सभी लोगों ने इन्हीं नियमों को लिया है जो panchseela के नियम है, पर वहां पर मिक्स कर दिया है। वहां पर मिक्स ये किया हुआ है कि ये जो नियम है, ये नियम उन्होंने प्राकृतिक की बजाय किसी चमत्कारिक शक्ति के बताए। और चमत्कारिक शक्ति जब लोगों ने पूछा कौन सी, तो कह दिया जिसने दुनिया बनाई है उसी के ये नियम है। यानी नियम तो मनुष्य ही बनाता है, पर उनको जो बताया गया, जो दिखाया गया, जो लोगों को लागू करवाया गया, वो किसी चमत्कारिक शक्ति के नाम से करवाया गया और उसको चमत्कारिक शक्ति का नाम देकर। तो वहां डराया गया कि अगर तुम ये बात नहीं मानोगे तो तुम्हारा नुकसान हो जाए। कौन करेगा? चमत्कारिक शक्ति करेगी। तुम इन नियमों को मानोगे तो तुम्हें बड़ा लाभ होगा, तो कौन करेगा? चमत्कारिक शक्ति करेगी। ये बात ठीक है कि अगर आप झूठ बोलोगे तो आपका नुकसान हो जाएगा, और आप झूठ नहीं बोलोगे तो आपका फायदा हो जाएगा। आप शराब पियोगे तो आपका नुकसान हो जाएगा, आप शराब नहीं पियोगे तो आपका फायदा हो जाएगा। आप अगर व्यभिचार करोगे तो आपका नुकसान होगा, आप अगर व्यभिचार नहीं करोगे तो आपका फायदा होगा। आप अगर हत्या करोगे तो आपका नुकसान होगा, और अगर आप हत्या नहीं करोगे तो आपका नुकसान नहीं होगा। आप अगर चोरी करोगे तो आपका नुकसान होगा, और चोरी नहीं करोगे तो आपका नुकसान नहीं होगा। पर इसको डर बैठा दिया कि वो चमत्कारिक शक्ति तेरा नुकसान कर देगी अगर तूने चोरी की तो, वो चमत्कारिक शक्ति तेरा नुकसान कर देगी अगर तूने व्यभिचार किया तो, तो वो चमत्कारिक शक्ति तेरा नुकसान कर देगी अगर तूने शराब पी तो, और वो चमत्कारिक शक्ति तेरा फायदा कर देगी अगर तूने ये नहीं किया। वो चमत्कारिक शक्ति से, और ये भी कह दिया कि ये जो कार्डिनल नियम है, ये जो लोगों को जनजागृति के नियम है, ये हमने नहीं बनाए, ये कहीं से आए हैं। तो दो तरह के नियम अप्लाई किए गए। एक तो बुद्ध जैसे व्यक्ति ने, जिन्होंने साफ साफ कहा है कि ये प्राकृतिक नियम है, इनको मानोगे तो फायदा है, नहीं मानोगे तो नुकसान है, पर कोई चमत्कार नहीं है, कोई दिव्य शक्ति नहीं है। दिव्य शक्ति का तो उन्होंने दंड बहुत बुरा बताया, और ना ही कोई ऐसी शक्ति है जो उनको कह रही है आपको ये मानोगे, इसका अनुभव कर लो, इसको देख लो।
तो यहाँ भारत के अंदर ये बात बताई गई, पर भारत के बाहर जो नियम है, यही नियम उसमें कुछ चमत्कारिक शक्ति की शक्तियाँ डाल डोल के और लोगों को बता के वो अपनाए गए, वो बताए गए। तो दो तरह से माँ अपने बच्चों को खीर खिलाती है, या तो समझा बुझा कर और या डरा कर या लालच देकर। उसी तरह से मनुष्य के कल्याण के नियमों को दो तरह से अप्लाई किया जाता है, या तो उसको समझा कर के ये नियम मानेगा तो तेरा फ़ायदा होगा, वरना उसको डरा कर या लालच देकर के मानेगा तो फ़ायदा होगा, वो कहीं चमत्कारिक शक्ति है तेरा फ़ायदा करेगी और नहीं तो तेरा नुकसान होगा, वो चमत्कारिक शक्ति है तेरा नुकसान कर देगी। इसलिए यहाँ जो ये कौडल नियम है, ये जो संघ के नियम है, ये प्राचीन नियम ही है और इन नियमों में हर चीज़ है। ये जो नियम है ये संघ का आधार पहले भी रहे हैं और संघ का आधार हमारे जीवन का आधार है। अगर हम इन दस नियमों को प्रचारित करेंगे, इन पर चलेंगे, इनको मानेंगे, ये बड़े आसान है। इसमें मॉरल नियम हैं, <coughs> इसमें मॉरल नियम छुपे हुए हैं, इसमें मॉरल नियम है, पर ऐसे मॉरल नियम नहीं है जो सख्त बुद्ध ने बनाए थे। जो लोग धम्मिक हैं, जो धम्म को मानते हैं, जो बुद्ध को मानते हैं, वो उन नियमों पर भी चलें जो पाँच सील के और आठ सील के हैं। क्योंकि यहाँ हम संघ की बात कर रहे हैं या बुद्ध की और धम्म की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम जो काम कर रहे हैं वो धम्म का काम नहीं कर रहे हैं, हम किसी रीजन का या मज़हब का काम नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ कोई मत का या किसी पंथ का काम नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ कोई विचार का जो धार्मिक या धार्मिक विचार है उस, उस पर काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम मुसीबत में हैं और मुसीबत वाले आदमी को धम्म नहीं बचा सकता। दुनिया में आज तक भी मुसीबत वाले आदमी को जिसकी गले पर तलवार हो या जिसको गोली लगने वाली हो, वो कितना ही धम्म को याद कर ले, कितना ही धार्मिक आदमी हो, वो गोली उसको नहीं बचा सकती। क्योंकि जितने भी चोर होते हैं जिनको फांसी की सजा होती है, वो सारे किसी ना किसी मज़हब से और रिलीजन को मानने वाले होते हैं। और जब उनसे कहते हैं भाई याद कर लो अपने आखिरी ईश्वर को और आखिरी अपने गॉड को, जिसको भी आपको याद करना है, अब आप मरने वाले हो, और वो खूब याद करता है और वो खूब धमकी और वो किताबें पढ़ता है मरने से पहले, पर नहीं बचता वो, क्योंकि धम्म आपको बचा नहीं सकता, आपको संग बचा सकता है। धम्म आपकी जीवन की या जो धर्म आपके जीवन का विश्वास है वो आपका इंडिविजुअल है, वो इंडिविजुअल आइडेंटिटी है, उसको सांप्रदायिक बना दिया गया है, उसको संप्रदाय में बना के उस पर नेतागिरी चलती है। ये सब जगह होता है ऐसा, भारत के अंदर तो बहुत ज्यादा होता है। इसलिए उससे जान नहीं बचने वाली आपके और आपके बच्चों की। अगर धार्मिक होने से या धार्मिक होने से या रिलीजियस होने से या मजहबी होने से जान बचती होती तो ये सारे मज़हब वाले, रिलीजन वाले और ये जो धार्मिक लोग हैं, ये त्राहिमान त्राहिमान नहीं करते, ये परेशान परेशान नहीं होते, बचा लेता इनका इनका मज़हब, इनका धर्म, इनका धम्मिक, पर किसी को नहीं बचाता। उसी को बचाता है, वही बचता है जिसके पीछे उसके संघ की, उसके लोगों के समुदाय की ताकत हो और वो लोग साथ हो। आपकी ताकत कहाँ है? आपकी ताकत बिखरी हुई है। उनतीस लाख संगठनों ने हमको टुकड़े टुकड़े करके हमको बिल्कुल खत्म कर दिया। छह हजार सात सौ जो संघ टूटा वो 6743 जातियों में बदल दिया गया। उन जातियों को इकट्ठा करने के उनतीस लाख संगठन बन गए। उनतीस लाख संगठन सब अपनी अपनी कहानी है। किसी को इतनी समझ नहीं, किसी को इतनी अकल नहीं है। अरे भाई, किसने कहा तुमको कि ये उनतीस लाख संगठन बना के तुम बच जाओगे? ये तुम किसको किसको समझ में नहीं आती ये बात कि ये जो संगठन है, संगठन का मतलब सबको इकट्ठा होना होता है, संघ बनाना होता है, ये अलग अलग टुकड़े करने थोड़े होते हैं। पर लोग मानते नहीं, उनके नेता मानते नहीं, उनके नेता उनसे कहो तो दुनिया भर की कहानी सुना देंगे, और अगर ज्यादा कहोगे तो आप पे इल्जाम लगा देंगे, आप ही कह दो भाई आप नेता बनने आए हो, आप फलाना है ढलाना है, ये है वो है। इसलिए हमें जो परेशानी हो रही है इकट्ठे होने में, वो बाहर से नहीं है। बाहर से कोई नहीं आ रहा है ये कहने के लिए कि आप इकट्ठे मत हो। हमारी सारी परेशानी तो अंदर के जो हमारे लोग हैं, जो नेता बने घूम रहे हैं, और ये जो सब नेतागिरी करते घूम रहे हैं बड़े मजे से, और ये सब नेता हैं, ये परेशान कर रहे हैं हमको। तो ये हमको जुड़ने से रोक रहे हैं। क्यों रोक रहे हैं? क्योंकि इनका छोटा सा जो लालच है प्रधान बनने का, इनका ईगो का, इनका अहम का, इनको अध्यक्ष बनने का, इनको मुख्य अतिथि बनने का, मेरी ही चले, मेरी ही बात मानी जाए, मैं ही रहूं, मेरा नाम होना चाहिए, अरे मैं तो मरने वाला हूँ, सत्तर साल का हो गया, अस्सी साल का हो गया, ये कल के लौंडे आए, ये क्या है क्या नहीं है, ये सब इनके दिमाग में चलता रहता है। हमारी परेशानी ये है, हमारी परेशानी बाहर नहीं है। इसलिए इस परेशानी से बाहर निकलने के लिए हमको तेजी से इकट्ठा होना है और हमें तेजी से जुड़ना है। अगर हम तेजी से इकट्ठे होंगे और तेजी से जुड़ेंगे और ये दस नियम रट्टा मार लेंगे और दस नियमों पे हम चलेंगे और दस नियमों को हम अपना लेंगे, तो हमें जुड़ने से, बहुत जल्दी जुड़ने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि अगर जुड़ने में देर हो गई तो ये ठीक ऐसे है जैसे मरीज पड़ा हुआ है और दवाई आने में देर हो गई, आप लाते रहना बाद में दवाई, फिर लाश में दवाई लगाते रहना। भाई लाश को दवाई दोगे तो क्या जीवित हो जाएगा? नहीं होगा। फिर कुछ इंतजार करना, कोई डॉक्टर Ambedkar आएंगे, कोई बुद्ध आएंगे, आए आए तो ठीक है, नहीं आए तो मरो। इसलिए इससे पहले कि हम मर जाएं और दवाई बाद में आए, अकलबंदी इसी में है कि दवाई हम पहले रख लें अपने पास में, फिर जो मुसीबत आएगी फिर हम सब झेल लेंगे। और दवाई हमारी है संघं नमामि, यानी संघ को नमन करते रहें। संघे शक्ति, यानी संघ के अंदर शक्ति है। और हाँ, संघं शरणं गच्छामि, यानी कि संघ की शरण में, संघ के साथ संग्राम करना है, संघ के साथ साथ काम करना है और संघ में ही रहना है, संगत करनी है, संगतियां करनी है, संग संग गति करनी है, खूब सारी गति करनी है, खूब सारी हमें संगत लगानी है, हमें जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है। और हमें तब तक जुड़ते जुड़ना है जब तक हमारी जान न बच जाए, और उसके बाद और ज्यादा जुड़ना है कि फिर ऐसा समय ना आ जाए। इसलिए जो जो जुड़े हैं वो वो बचे हैं।
और जो जो नहीं जुड़े हैं वो मारे गए हैं। जंगल में भी जानवर जो इकट्ठे रहते हैं वो बच जाते हैं और जो संघ से अलग हो जाते हैं, जानवर दूसरा जो होता है हिंसक जानवर, वो उनको खा जाता है। इसलिए हमको मरना नहीं है, शिकार नहीं बनना है, हमको इकट्ठे रहना है और इकट्ठे होके हमको शिकारी बनना है, अलग रह के शिकार नहीं बनना। जो जो अलग रहे हैं वो सब मारे जाएंगे, सारे संगठन मारे जाएंगे, उनतीस के लाख उनतीस लाख सब पानी में बह जाएंगे, इनका वजूद भी नहीं मिलेगा। ये हैं ही कितने कितने से लोग, कहीं किसी के पास बीस लोग हैं, किसी के पास तीस हैं, किसी के पास पचास हैं, बहुत ज्यादा किसी के पास है तो दो सौ आदमियों की सीसी है, यानी जो उसकी सेंट्रल कमेटी बनी हुई है दो सौ आदमियों की है, बस वो हेरफेर होती है, दो सौ से आगे ज्यादा किसी की नहीं है। हाँ, पैसे कमाने के फुल टाइमर जैसे लोग जरूर रख रखे हैं लोगों ने, जो चंदा काटते रहते हैं, पर्ची लेते रहते हैं, चंदा काटते रहते हैं, पैसे लेते हैं। तो पैसे देने भाई बंद करने हमें, क्योंकि चंदा हम ना लेते हैं ना देते हैं। चंदा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, वरना जाओ भाड़ में, क्योंकि हमें करना क्या तुम्हारा, सत्तर साल से हम चंदा देते देते परेशान हैं और तुम एक नहीं होते, एक नहीं होते। अरे बाबा साहब ने कब कहा था कि अलग अलग रहना? बाबा साहब का नाम लेते और बुद्ध ने कब कहना कहा था कि अलग अलग रहना? बुद्ध के नाम पे भी हजारों संगठन खोल रखे हैं और बाबा साहब के नाम पे भी लाखों हैं। अगर बाबा साहब और बुद्ध होते तो वैसे शर्म के मारे मर जाते और ये कहते कि मैं तो अपना संविधान भी वापस लेके जा रहा हूँ, ये निकम्मों से तो कुछ नहीं होने वाला। इसलिए भाई निकम्मे नहीं बनना है, नालायक नहीं बनना है, जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है और संघंग नमामि बोलते जाना है। और तीन बार संघम नमामि अपने खून में डाल लो। सुबह उठने के बाद संघम नमामि, दोपहर दो बजे संघम नमामि और शाम को सोने से पहले संघम नमामि। जय भीम नमो बुद्धाय के साथ साथ संघम नमामि भी करना शुरू कर दो। संघ को नमामि करते रहोगे, संघ आपको बचा लेगा, एक जोश आ जाएगा। बहुत जल्दी हमारी मीटिंग हो रही है, उन मीटिंगों में सबको पहुंचना है। लगातार मीटिंग लगाते रहें, दस की, बीस की, पचास की, सौ की, दो सौ की, पांच सौ की, हजार की, दस हजार की, दस लाख की, ये सब मीटिंग लगातार लगती रहेंगी। हम बच जाएंगे, गारंटी है। पहले भी बचे थे, अभी भी बच जाएंगे, गारंटी है। दुनिया की कोई गारंटी, हम कोई भी आदमी हमको छू नहीं सकता अगर हम संघ में रहेंगे। संघ को आज तक कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाया है, संघ को आज संघ तक आ, आ, संघ को आज तक कोई नहीं मार पाया है। जो भी मरा है संघ से बाहर जाके मरा है। इसलिए संघम नमामि करते जाना है, संघम शरणं गच्छामि करते जाना है, जीतना है और हर हालत में जीत के मानेंगे। धन्यवाद। संघं नमामि।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.